नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, paper hacker में आपका स्वागत है। स्टार्ट कर रहे हैं, ये अपना सेशन चल ही रहा है अब, ठीक है। हमने आपकी जो आपकी जियोग्राफी थी पूरी कंप्लीट करा दी एमसीक्यू, और अब हम हिस्ट्री की ओर बढ़ चुके हैं। और आज हमारा हिस्ट्री का ये लेक्चर नंबर सेकंड है, बी ए फोर्थ सेमेस्टर वालों के लिए हिस्ट्री यूनिट नंबर वन और पार्ट नंबर सेकंड रहने वाला है, ठीक है। आज हम यूनिट नंबर वन क्या हो जाएगा, समाप्त कर देंगे। तो स्टार्ट करते हैं अपने सेशन के लिए। पहला क्वेश्चन है आपका, जिस किसी को पीडीएफ वगैरह चाहिए या फिर ऐप नोट्स चाहिए, सारे के सारे कहाँ मिलेंगे? हमारी site paper hacker dot in, वहीं पर आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी। चाहे आप चैनल में भी जा सकते हैं, वहाँ पर भी आपको सब कुछ अवेलेबल कर रखा है, मगर आपको साइट पर ढूंढना नहीं पड़ेगा, आराम से वहाँ पर मिल जाएंगे, ठीक है, बटन के अंदर। अब करते हैं स्टार्ट अपने क्वेश्चन के लिए। पहला क्वेश्चन है, पृथ्वी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है के सिद्धांत का जन्मदाता कौन था? बताएंगे। पृथ्वी किसकी बात कर रहा है? पृथ्वी पृथ्वी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है, है ना। सूर्य यहाँ पर है और पृथ्वी क्या लगा रही है? इसका चक्कर लगा रही है। ये किसने कहा था? ये कहा था कॉपरनिकस ने। किसने कहा था? कॉपरनिकस ने कहा था। इसी वजह से इनको क्या मिला था? दंड भी मिला था, ठीक है। ईसाई धर्म के अनुसार चंद्रमा को पवित्र माना गया है, मगर इन्होंने ये बात गलत कही थी। इस वजह से क्या हुआ था, आ, उल्टा कहा था, आ, बाइबल का उल्लंघन किया था, इस वजह से इनको मार दिया गया था, एक सजा दी गई थी, ठीक है, फांसी पर चढ़ा दिया गया था कॉपरनिकस। तो यहाँ पर आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर दा रहेगा। अगले बात करते हैं, कॉल्विन था। कॉल्विन कौन था, एक बार बताना आपके लिए, ठीक है। कॉल्विन था क्या, का कैसा दिख रहा है आपको? का को अब हम इस प्रकार से बना देंगे तो फा बन जाएगा, तो आपको कि फ्रांसीसी था। कॉल्विन था कौन? एक कॉल्विन एक फ्रांसीसी था। अगले बात करते हैं, ऑस्ट्रिया साम्राज्य ना तो पवित्र था और ना ही रोमन और ना ही साम्राज्य था। तो ये कथन है किसका, ये बताना है। ये कथन है किसका? तो ये था क्या आपको कि ये वोल्टेजर ने कहा है। ये किसने कहा है? ये वोल्टेजर ने कहा है, ठीक है। तो उसने बोल्ट कह दिया कि एक बोल्ट है, ठीक है, वो कुछ नहीं है भाई। अगले बात करते हैं, किस धर्म सुधारक ने इरास्मस को हमारे अलंकरण एवं आशा कहा है, है ना। बात करते हैं किस धर्म सुधारक ने इरास्मस को हमारे अलंकरण और आशा कहा है, ये किसने कहा है? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला क्वेश्चन, ठीक है। तो ये मार्टिन लूथर ने कहा है, क्योंकि ये मार्टिन लूथर का एक कथन है, ठीक है, वाक्य है, इसलिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगले बात करते हैं, प्रोटेस्टेंट पोप के रूप में कौन विख्यात था? जो प्रोटेस्टेंट पोप था, इटली की बात करते हैं, पादरी जो था वो विख्यात था कौन? ये वेरी इंपॉर्टेंट है, कॉल्विन। कौन था? जो कॉल्विन था ये विख्यात था, ठीक है, प्रोटेस्टेंट पोप के अनुसार। अगले बात करते हैं, मारबुर्ग विवाद का संबंध किन दो धर्म सुधारकों से है? तो ये आपको एक तरफ मार्टिन और एक तरफ ज्वेंगली ये यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। तो आंसर रहेगा मार्टिन और ज्वेंगली। ठीक है भाई, अगले बढ़ते हैं। दूरबीन का आविष्कार किसने किया था? बहुत बार आपको बता दिया, गैलीलियो ने। ठीक है, अगले बात करते हैं चौदह सौ चौदह ईस्वी में कॉन्स्टेंट सम्मेलन में पादरियों ने किसके साथियों को जीवित जला दिया था? तो आपको सबको पता है, यहाँ पर मॉरिसमस जो था वो विरोध कर रहा था प्रोटेस्टेंट का, मतलब पादरियों का विरोध कर रहा था, ये प्रोटेस्टेंट था। तो आंसर क्या रहेगा? मॉरिसमस। कौन रहेगा? मॉरिसमस। यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर रहेगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका। अगले बात करते हैं, निम्नलिखित में से किसको चौदह सौ बारह ईस्वी में ऑस्ट्रिया के प्राग विश्वविद्यालय का पद त्यागना पड़ा था, वह था कौन? तो पद त्यागने के बाद में जॉन हॉस, ठीक है, ये कहाँ पहुंच गए थे? ये फिर प्रोटेस्ट धर्म के खिलाफ हो गए थे। तो आंसर रहेगा जॉन हॉस। ये सबके बारे में थ्योरिकल पढ़ चुके हैं, थ्योरी थ्योरिकल मैंने आपको पूरी पढ़ा रखी है यूट्यूब के अंदर, ठीक है, आप प्लेलिस्ट में देख सकते हो। अगले बात करते हैं, यहाँ देखा है न्यू स्टार्ट स्टार्टामेंट नामक पुस्तक के लेखक कौन है? न्यू स्टार्टामेंट नामक पुस्तक जो है उसके लेखक कौन है? तो न्यू स्टार्टामेंट इसके पुस्तक के लेखक जो हैं वो इरास्मस ही हैं। कौन है? इरास्मस ही हैं। ठीक है, अगले बात करते हैं, मूर्खता की प्रशंसा नामक ग्रंथ के लेखक कौन है? मूर्ख की प्रशंसा, किसकी? मूर्ख की प्रशंसा कर रहे हैं। क्यों क्यों कर रहे हैं? क्योंकि इन्होंने प्रोटेस्टेंट के धर्म प्रोटेस्टेंट के खिलाफ चले थे, तो इसीलिए प्रोटेस्टेंट को इन्हें धर्म का बात करते हैं मूर्ख कहा था कि मूर्ख की प्रशंसा। ये पुस्तक किसकी है? आपको यह है इरास्मस की, क्योंकि इरास्मस यहाँ पर विरोध कर रहे थे। अगले बात करते हैं, मार्टिन लूथर का जन्म कहाँ हुआ था? ये भी प्रोटेस्ट, ये भी पादरियों के खिलाफ थे मार्टिन लूथर। और मार्टिन लूथर का जन्म जो हुआ था वो एक कृषि पर आ, बात करते हैं कृषक परिवार में, और मार्टिन लूथर कौन थे? जर्मनी के रहने वाले थे। अगले बात करते हैं, किसे धर्म रक्षक की उपाधि दी गई थी? धर्म रक्षक की उपाधि किसको दी गई थी? यह आप लोगों को सबको पता है, हेनरी सप्तम, कहाँ का? इंग्लैंड का। इसी ने क्या हुआ था, इंग्लैंड के अंतर्गत क्या चलाया था आपको के प्रोटेस्टेंट धर्म चलाया था। तो आपको के वो कौन था? हेनरी सप्तम। ठीक है, इसीलिए इसको धर्म सुधारक, धर्म रक्षक, धर्म सुधारक के नाम से जाना जाता है। अगले बात करते हैं, धार्मिक पुस्तकें प्रधानता थीं। धार्मिक पुस्तकें उस समय जो हुआ करती थी वो कैसी थीं? अंग्रेजी। ठीक है, अगले बात करते हैं, माइकल एंजेलो कौन था? तो माइकल एंजेलो मूर्तिकार भी था और चित्रकार भी था। तो आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर चार। अगले बात करते हैं, रोमियो एंड जूलियस नामक अमर कृति किसकी है? ये वेरी इंपॉर्टेंट है, बड़े बड़े कंपटीशन एग्जाम में पूछी जाती है। रोमियो एंड जूलियस सबको पता है, यह है शेक्सपियर की। किसकी? शेक्सपियर। शेक्सपियर कहाँ के रहने वाले थे? इंग्लैंड के रहने वाले थे। अगले बात कर लेते हैं यहाँ पर विश्व प्रसिद्ध मोनालिसा क्या है? ये मोनालिसा है क्या? आपको सबको पता है मोनालिसा एक चित्र मूर्ति है जो माइकल एंजेलो के द्वारा बनाई गई थी। तो आपको ये कौन था? चित्राकृति। ठीक है, अगले बात करते हैं, यहाँ रखा है पैराडाइक लॉज, पैराडाइक लॉस्ट का लेखक कौन था? तो पैराडाइक पैराडाइज लॉस्ट जो है उसका लेखक कौन था? तो आपको कि वो कौन था? जॉन मिल्टन था। कौन था? जॉन मिल्टन। ठीक है, तो ऐसा आपको पैराडाइज, किसी को पैराडाइज हो गया तो मिलने के लिए नहीं जा सकता, तो पैराडाइज लॉस्ट का लेखक कौन था? आपको क्या जॉन मिल्टन। अगले बात करें वास्को डी गामा कब आया था? तो दस मई चौदह सौ अट्ठानवे में। कब आया था? दस मई चौदह सौ अट्ठानवे में वास्को डी गामा भारत आया था। एकदम यहाँ पर नहीं आ गया था, सबसे पहले पुर्तगाल से चला था, फिर सबसे पहले कहाँ आया था? दक्षिण अफ्रीका के लास्ट छोर पर, है ना, दक्षिण अफ्रीका के लास्ट छोर पर पहुंचा था ये। इसका नाम क्या है? कमेंट बॉक्स में छापेंगे। दक्षिण अमेरिका दक्षिण अफ्रीका के लास्ट का जो छोर है इसको क्या कहा जाता है? आप लोग सभी लोग कमेंट में छापेंगे इसके लिए। ठीक है, ठीक है, तो इसको क्या कहा जाता है? ठीक है, तो हम कहाँ कहाँ पहुंच गए थे? वास्को डी गामा पहुंच गए थे। वास्को डी गामा कब भारत पहुंचा था? तो आपको दस मई चौदह सौ अट्ठानवे पहुंचा था। दक्षिणी छोर कौन सा था? कैप ऑफ गुड होप। ठीक है, सबसे पहले ये यहीं पर आया था, उसके बाद यहाँ से फिर आया था भारत। ठीक है, तो ये यहाँ पर पहुंचा था कैप ऑफ गुड होप पर। उसके बाद में कहाँ पहुंचा था? आपको केरल। ठीक है, कोचिकट बंदरगाह पर पहुंचा था। अगले बात कर लेते हैं, यहां देखेंगे मार्को पोलो कौन था? जो मार्को पोलो था वो कौन था? तो मार्को पोलो एक कौन था? आपको के अन्वेषक था। कौन था? अन्वेषक। क्योंकि मार्को पोलो क्या था? एक अन्वेषक था। ये कोई लेखक नहीं, प्रशासक नहीं, ना ही वैज्ञानिक था, ये एक अन्वेषक था। मतलब आ, कह सकते हैं, ठीक है, चलो अन्वेषक आप समझ गए होंगे क्योंकि हम कहाँ की बात कर रहे हैं इस समय, हम हिस्ट्री के अंतर्गत पोप के साम्राज्य की बात कर रहे हैं। अगली बात करते हैं, the morning star of reformation कहा जाता था, किसको कहा जाता था ये आपको बताना है यहाँ पर। The morning star of reformation कहा जाता था, किसको कहा जाता था? तो आपको ये जॉन बाइक्लिफ के लिए कहा जाता था। किसको? जॉन बाइक्लिफ के लिए कहा जाता था। ठीक है, अगली बात कर लेते हैं। यहाँ देखा है मानवतावाद का पिता किसे कहा जाता था? मानवतावाद मैंने पहले भी आपको बताया था, जब मानव की बात करेगा तो पेट की बात करेगा, तो पेट और। अगले बात करते हैं, नई दुनिया की खोज कब हुई थी? ये हुई थी चौदह सौ बानवे में। यहाँ पर ऑप्शन में गलत दे रखा है, चौदह सौ बानवे में अमेरिका की खोज हुई थी। ठीक है, तो चौदह सौ बानवे यहाँ पर होना चाहिए, चौरानवे लिखा है तो इसी को हम सही नहीं मानेंगे, मतलब बानवे यहाँ पर होना चाहिए था। ठीक है, तो आपको कि चौदह सौ बानवे अमेरिका की खोज, जिसे हम नई दुनिया कहते हैं, कोलंबस ने इसे खोजा था। ठीक है, मगर हाँ उसके बाद की बात करते हैं, इसे मानता नाम दिया गया था, वो दिया गया था और चौदह सौ उन्नीस चौदह सौ चौरानवे में, ठीक है, नाम दिया गया था अमेरिका। तो ऐसा आप इसको याद कर सकते हो, तब आपको यही लगाना है, ठीक है, वरना बानवे ही लगाना है। अगले बात करते हैं, रोमन कैथोलिक चर्च कैसी संस्था थी? रोमन कैथोलिक चर्च जो थी, क्योंकि जो चर्च जो था, जो इटली का जो चर्च हुआ करता था, पोप हुआ करता था, वो पोप की बात कौन मानता था? आपको कि पूरा यूरोप जो था, पूरा पूरा विश्व की बात करें एक प्रकार से, उस समय सारे के सारे पादरियों के अंतर्गत ही आता था। जो पोप मान जो पोप कहता था वही होता था। तो आपको ये अंतर्राष्ट्रीय संस्था थी। कैसी थी? ये एक अंतर्राष्ट्रीय संस्था थी, मतलब पूरे विश्व पर इसका अधिकार हुआ करता था। किसका? रोम का चर्च का, मतलब इटली के चर्च जो पोप हुआ करता था उसका अधिकार, सारे राजा इसकी ही मान्यता मानते थे। अगले बात करते हैं, धर्म सुधार के कारण इंग्लैंड में राष्ट्रीय चर्च का प्रधान था। तो इंग्लैंड में राष्ट्रीय चर्च का प्रधान कौन हुआ करता था? आपको सबको पता है, इंग्लैंड में राजा राजा जो सप्तम था, हेनरी सप्तम था, उसने यहाँ पर चर्च को मान्यता समाप्त कर दी थी, तो वहाँ का राजा था। धर्म सुधार के कारण इंग्लैंड का राष्ट्रीय चर्च का प्रधान कौन हुआ? उसके बाद में वहाँ का राजा होने लगा। पहले पोप के अंतर्गत आता था ये भी, मगर बाद में कह रहा है कि धर्म सुधार के कारण धर्म सुधार के कारण इंग्लैंड के राष्ट्रीय चर्च का प्रधान कौन हुआ? फिर वहाँ का राजा हो गया, ठीक है। अगले बात करते हैं, निम्नलिखित में से किसे मानवता का पिता कहा जाता है? तो मानवता का पिता किसे कहा जाता है? बताओ भी, मानवता का पिता। अरे कितनी बार पढ़ लिया, पेट पेटॉर्क। बात करते हैं मानवता, मानववाद से तात्पर्य लिया जाता है। जो मानववाद है उससे तात्पर्य क्या लिया जाता है? तो मानववाद का तात्पर्य है उन्नत ज्ञान हासिल करना। क्या कहना है? उन्नत ज्ञान, ठीक है। अगली बात करते हैं, नेक्स्ट देखा तो निम्नलिखित में से पेरिस में मोनालिसा नामक चित्र किस कलाकार का है? तो मोनालिसा जो है वो किसका है? मोनालिसा है माइकल एंजेलो का। कौन सा? Mona Lisa, Leonardo da Vinci और माइकल एंजेलो। ये माइकल एंजेलो का ही हो गया यार, हाँ इसमें थोड़ा कंफ्यूज हो रहा हूँ। Leonardo da Vinci, one minute रुकना, ठीक है। तो भाई जो मोनालिसा है, ठीक है, जो अपना मोनालिसा है, अगर हम इसकी बात करें मोनालिसा की, तो मोनालिसो मोनालिसा जो है वो है लियोनार्डो दा विंसी का है, ठीक है। मोनालिसा जो है वो लियोनार्डो दा विंसी का ही है, ठीक है, माइकल एंजेलो का नहीं। इस बुक में गलत दे रखा है, इसमें मुझे शक हुआ इसलिए मैंने इसको रोका, ठीक है। तो आपको ये जो है लियोनार्डो दा विंसी का है, क्योंकि मैं थ्योरिकल पढ़ाया था तो वहाँ पर लियोनार्डो विंसी था, मगर इस बुक में थोड़ा गलत दे रखा है, वो मैं आपको देख कर ही पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। अगली बात करते हैं, जर्मनी में धर्म सुधार आंदोलन का प्रेरिता था। जर्मनी में जो धर्म सुधार आंदोलन था वो किसने किया था? आपको के मार्टिन लूथर ने। किसने? मार्टिन लूथर ने। अगले बात करते हैं, क्योंकि ऊपर रहा इधर भी रहा, आपको हम बात करेंगे टाइथ नामक कर लगाया था। किसने लगाया था? टाइथ नामक कर।
तो टाइथ नामक कर जो था वो लगाया था पोप ने। किसने? पोप ने लगाया था टाइथ नामक कर। अगले बात करते हैं, मार्टिन लूथर की समानता भारत में किसके की जाती है? तो मार्टिन लूथर की समानता है वो भारत में गौतम बुद्ध से की जाती है। किससे? गौतम बुद्ध से की जाती है। एक एक क्वेश्चन बहुत ही चुनिंदा है, हर क्वेश्चन को बारीकी से पढ़ना है, ज्यादा से ज्यादा पढ़ना है, कम पढ़ने की सोचना भी नहीं है, ठीक है। अगले बात करते हैं, किस पुस्तक का लेखक इरास्मस नहीं है? तो आपको गए फ्रेंच ऑफ फॉली, फॉल हो गया तो रोने लगे रोसमस। बात करते हैं अडागिया, अटक गए भटक गए तो रोने लगे इरास्मस। बात करते हैं कोलो कोलो क्विस, कोलो क्विस, खोलो भाई नहीं खोल रहा है तभी रोएंगे। और बात करते हैं the क्वेंटवरली टेल्स, यही इनकी नहीं है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर the. मैं ट्रिक बना दिया आपकी। अगले बात करते हैं, on the revolution of celestial bodies के लेखक कौन है? थोड़ा लंबा नाम है, याद करने में दिक्कत हो सकती है, तो आपको के वो है कॉपरनिक्स। कौन है? कॉपरनिक्स हैं, ठीक है। अगले बात कर लेते हैं, the Prince नामक जो पुस्तक है वो किससे संबंधित है, मुख्य लक्षण किस पर आधारित है ये बताना है। तो जिस प्रकार से the Prince है, जिस प्रकार से अर्थशास्त्र चाणक्य की है, ये दोनों की दोनों किससे हैं? राजनीति से संबंधित हैं। ये किसकी है? आपको ये है the Prince Machiavelli की है। अगले बात करते हैं, प्रबुद्ध निरंकुशता के युग में सबसे प्रसिद्ध शासक था। जो प्रबुद्ध निरंकुशता के युग में सबसे प्रसिद्ध शासक कौन हो कौन था ये आपको बताना है। देखेंगे और फटाफट आंसर देंगे। तो आपको बात थे फ्रेडरिक महान थे। कौन थे? फ्रेडरिक महान। निरंकुश की बात करें तो महान ही होंगे, तो फ्रेडरिक महान। अगले बात करते हैं, मानववाद का संस्थापक कौन था? तो अभी हमने देखा मानव पेट के खातिर काम करता है तो पेटॉर्क, ऐसे याद किया हमने। The last सपर और मोनालिसा नामक चित्रों को बनवाना बनवाया था गया था। मैंने कहा ना दो बनाए थे, the last सपर और मोनालिसा, ये बनाए थे लियोनार्डो दा विंसी ने। किसने? लियोनार्डो दा विंसी ने। अगले बात करते हैं, पुनर्जागरण की प्रमुख विशेषताएं कौन सी हैं? पुनर्जागरण की प्रमुख विशेषताएं मानवतावाद, साहित्य प्रगति, वैज्ञानिक आविष्कार। तो आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर the. अगले बात करते हैं, पोप के क्षमा पात्रों का सर्वप्रथम विरोध किस सुधार ने किया था? ये क्षमा पात्र पोप जो थे वो कैसे पैसों में बेचते थे? पैसों में। मतलब ये पहले जो पोप थे, पहले पोप बिना शादी, मतलब शादी नहीं करते थे, पहले पोप शादी नहीं करते थे। उसके बाद में जैसी जैसी इनकी मान्यता बढ़ती रही पोप अधर्मी हो गए, और अधर्मी मतलब फिर ये शादी के बंधन में बंधने लगे। उसके बाद में शादी भी करने लगे, बच्चे भी पैदा करने लगे। उसके बाद ये भ्रष्टाचार करने लगे पोप लोग। पहले ये पोप शादी नहीं करते थे, नए नए लोगों को पोप बना दिया जाता था, ठीक है, और पादरी कोई भी शादी नहीं किया करता था। बाद में ये शादीशुदा होने लगे और ये अधर्मी होने लगे, मतलब फिर ये पैसे कमाने के अलग अलग रास्ते खोजने लगे। तो इस प्रकार से पोप कैसे हो गए थे? फिर पोप एक अधर्मी हो गए थे, इस वजह से इनका विरोध करना लाजमी था। तो आपको के पोप के क्षमा पात्रों का सर्वप्रथम विरोध किस सुधारक ने किया था?
सबसे पहले विरोध किसने किया था? तो आपको मार्टिन लूथर जो जर्मनी का था, आंसर रहेगा मार्टिन लूथर। अगले बात करते हैं, जंगली किस देश का निवासी था? जंगल में क्या नहीं मिलेगी? स्वीट, आपको स्विट्जरलैंड। इसी प्रकार से ट्रिक मैंने आपको बना रखी है। अगले बात करते हैं, प्रेस्बिटर्स कहते हैं, है ना, प्रेस्बिटर्स किसे कहते हैं ये आपको बताना है। तो आपको क्या ये है वृद्ध पादरियों को कहा जाता था। ये तीसरी बार क्वेश्चन आया है, अब तक याद हो गया होगा आपके लिए। अगले बात करते हैं, जेसुइट संगठन की स्थापना किसने की थी? जेसुइट संघ की स्थापना किसने की थी? तो आप कहोगे ये की थी स्वीट ला भाई ला, तो आप कहोगे लाया ला, तो यहाँ हो जाएगा तुम्हारा एग्नेशियम लायला। तो जेसुइट संगठन स्वीट ला स्वीट ला, तो आप कहोगे जेसुइट संगठन इग्नेशियम लायला, ठीक है। अगली बात करते हैं, यहाँ दे रखा है बेबिंगटन षड्यंत्र किसके विरुद्ध किया गया था? जो बेबिंगटन षड्यंत्र था ये महारानी एलिजाबेथ के विरुद्ध हुआ था, ठीक है, तो आंसर रहेगा महारानी एलिजाबेथ। अगले बात करते हैं, एलिजाबेथ ने किस नाविक को नाइट की उपाधि दी? Very very important. Elizabeth ने नाइट की उपाधि किसने किसको दी थी? तो नाइट मतलब जो नाइट में डरेगा नहीं, तो ड्रैक, याद हो गया। अगले बात करते हैं, पुनर्जागरण का अंग्रेजी पर्याय रेनाई, बात करते हैं रेनाइसेंस, रेनाइसेंस है क्या है? एक पुनर्जागरण का अंग्रेजी पर्याय रेनाइसेंस क्या है? आपको ये एक फ्रांसीसी है, क्या है? एक फ्रांसीसी है। अगले बात करते हैं, यहाँ दे रखा है पेंडुलम के नियम की खोज किसने की थी? जो पेंडुलम था उसके नियम की खोज किसने की थी? तो पेंडुलम गैलीलियो, ठीक है, ग्रहों का परिक्रमा, सॉरी गैलीलियो दूरबीन का आविष्कार, है ना। अगले बात करते हैं, निम्न में से पुनर्जागरण का जनक जन्म स्थान है। पुनर्जागरण का जन्म स्थान कहाँ पर है? पुनर्जागरण कहाँ पर था पोप? आपको इटली में, तो क्या कहेंगे? इटली कहेंगे अभी। अगले बात करते हैं, कैल्विन कहाँ के धर्म सुधारक धर्म सुधार आंदोलन का नेता था? कैल्विन कहाँ का था भाई? कैल्विन केविन, कैल्विन करो केविन, केविन में क्या मिलेगी? स्वीट, तो स्विट्जरलैंड, ठीक है। आगे बात करते हैं, यहाँ बात करें रोमन कैथोलिक चर्च कैसी संस्था थी? तो हमने देखो तीसरी बार क्वेश्चन आ गया, तो आपको कि अंतर्राष्ट्रीय संस्था थी क्योंकि सभी देशों पर इसका अधिकार हुआ करता था। अगले बात करते हैं, उलरिच ज्वेंगली ने किस देश के धर्म सुधार का बीड़ा उठाया था? जो ज्वेंगली था वो किस देश का था? तो ज्वेंगली स्वीट नहीं मिलेगी, स्विट्जरलैंड। अगले बात करते हैं, पेटॉर्क बेकासिया क्या था? पेटॉर्क बेकासिया, पेटॉर्क बेकासिया क्या था? तो आपको ये एक शिष्य था। अगले बात करते हैं, डिकैमेरन नामक पुस्तक के रचयिता थे। डिकैमेरन नामक पुस्तक के रचयिता कौन थे?
तो आपको के वह थे बोकासियो, कहते बोकासियो, ठीक है। अगले बात करते हैं, माइकल एंजेलो इटली का एक प्रसिद्ध मूर्तिकार और क्या था? माइकल एंजेलो आपको सबको पता है, ये एक चित्रकार था। कौन था? ये एक चित्रकार था माइकल एंजेलो। अगले बात करते हैं, पुनर्जागरण का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? तो इसका अर्थ होता है पुनः जगना। अगले बात करते हैं, तेरह सौ सोलह सौ ईस्वी मोनालिसा चित्र किस कलाकार के हैं? मोनालिसा चित्र जो है वो किस कलाकार के हैं? अब देखो यहाँ पर लियोनार्डो दा विंची नहीं दे रखा है, है ना, तो हम कहाँ जाएंगे? तो हम माइकल एंजेलो के साथ जाएंगे, ठीक है। तो हम माइकल एंजेलो के साथ जाएंगे, अगर नहीं है तब, वरना अगर माइकल एंजेलो होता तो सॉरी लियोनार्डो दा विंची होता तो हम लियोनार्डो दा विंची की ओर जाते, मगर यहाँ पर लियोनार्डो दा विंची नहीं है तो हम माइकल एंजेलो की ओर जा सकते हैं, ठीक है। अगले बात करते हैं, मानवता का पिता किसे कहते हैं? तो आपको पेटर्क को। अब मानवतावादियों का राजकुमार, ये क्वेश्चन थोड़ा कंफ्यूज करने वाला है, इसका तो ट्रिक मैंने बना रखी है आपके लिए, अब इसको आपको खुद याद रखना है, ठीक है। तो आपको मानवतावादी का राजकुमार किसे कहते हैं? मानवतावादी का राजकुमार किसे कहते हैं? तो आपको वह है इरोस्मस। कौन है? इरोस्मस, ठीक है। अगले बात करते हैं, यूटोपिया के लेखक कौन है? यूटोपिया है ना, तो थॉमस मूर। कौन थे? थॉमस मूर। कहाँ किससे कह रहे? मुंह से आप कह रहे हो यूटोपिया गाना गा रहे हो, तो आपको थॉमस मूर, आराम से याद हो गया। तो इस प्रकार से ये थे आपके अट्ठावन क्वेश्चन आज के, अट्ठावन क्वेश्चन। इनको इतनी अच्छे प्रकार से पढ़ना है, रट लेना है, बिल्कुल एक भी क्वेश्चन मिस नहीं करना है, ठीक है। एक एक क्वेश्चन को रटते जाओ, यही क्वेश्चन कंपटीशन एग्जाम कभी दोगे तो उसमें भी आपको फायदा करेगा, ठीक है। क्योंकि इसमें से कम से कम जो हैं, जो मैंने एक सौ सोलह क्वेश्चन पढ़ाए हैं, इसमें से कम से कम पचास क्वेश्चन कंपटीशन एग्जाम में रिपीट होते हैं, ठीक है। तो आप इनको सबको अच्छे प्रकार से पढ़ लेना है, एक एक क्वेश्चन को बहुत बारीकी से पढ़ते हुए चलना है, ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ना है, जितना ज़्यादा पढ़ोगे उतनी ज़्यादा तुम्हारे अंदर बात करते हैं मेंटल एबिलिटी तेज हो जाएगी, ठीक है। तो इतना ही रहने देते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को कर देना सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस करना। नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।